हेलो व्यूअर्स, जैसे कि मराठी में कहते हैं तिलगुड़ घ्या आणि गुड़ गुड़ बोला, मतलब तिल और गुड़ खाओ और साल भर मीठा मीठा बोलो। तो इसी तर्ज पे आज हमने बनाए हैं मकर संक्रांति स्पेशल तिल और गुड़ के लड्डू। ये लड्डू स्पेशल मकर संक्रांति पे ही बनाए जाते हैं और इन लड्डुओं की खासियत ये है कि इसमें एक बूंद भी तेल, घी या मावा, खोए का इस्तेमाल नहीं होता। आप चाहे तो दूध का इस्तेमाल भी ना करें, फिर भी मुंह में घुलने वाले ये बन जाते हैं। इन्हें बनाना जितना आसान है उतना ही स्वादिष्ट ये खाने में होते हैं। तो चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले रेशो जान लेते हैं। मार्केट में हमें दो तरह की तिल मिलती है, एक थोड़ी जो डार्क होती है कलर में, जो छिलके के साथ होती है, एक पॉलिश वाली होती है जो वाइट होती है। तो मेरी माँ हमेशा छिलके वालों की यानी कि डार्क तिल का इस्तेमाल करती थी बनाने के लिए, तो आज मैं भी वही इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो एक कटोरी peanut ले ली है मैंने और एक कटोरी गुड़ लिया है और यहाँ पे दो से ढाई कटोरी हम इस्तेमाल करने वाले हैं तिल का। तो पोर्शन ये होगा कि हमें दो हिस्से तिल के रखने हैं, एक हिस्सा peanut का और एक हिस्सा रखना है गुड़ का। तो यहाँ पे मैंने ये 250 ग्राम peanut है लगभग, वो उसे रोस्ट करने के लिए पैन में रख दिया है। अब इसे अच्छे से मैंने कपड़े से पोंछ लिया था पहले ही और उसे peanut को अच्छे से रोस्ट करके अब ठंडा कर लेंगे और इसके छिलके उतार लेने हैं। जब तक ये ठंडा हो रहा है हम अपनी तिल को भूंज लेंगे। वैसे तो हमारी माँ इसे अच्छे से धो के फिर धूप में सुखाती थी, उसके बाद फिर तिल को भूंजती थी, पर यहाँ पे दिल्ली में बिल्कुल धूप ना होने की वजह से मैंने इसे कपड़े से अच्छे से दो से तीन बार पोंछ लिया है। आप चाहे तो आप भी ऐसे कर सकते हैं। को हमेशा हमें धीमी आंच पे भूनना है। लगभग 10 से 12 मिनट लग जाएंगे इसे भूनने में। और तिल कैसे भुनी है आपको पता चलेगा, अपने आप तिल क्रैकल होने लग जाएगी और थोड़ा सा क्रंचीनेस आ जाएगा। अब हमारी तिल भुन चुकी है, इसे थोड़ा सा ठंडा करेंगे और मिक्सी के जार में हमें इसे पीसना है। पीसते समय आप ध्यान रखिएगा एक साथ ना पीसे, वरना ये नीचे से इसे गाढ़ा गाढ़ा सा एकदम चिपक जाएगा, डो की तरह हो जाएगा। दो से तीन हिस्सों में पीसेंगे और पीसते समय आप पल्स पे पीसिए, मतलब ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके आप इसे पीसिए और दो से तीन हिस्सों में इसे पीसना है। अब ये देखिए अच्छा सा पाउडर बन के हमारा रेडी हो चुका है। इसमें हम डालेंगे अब जो पीनट्स हमने भून के छील लिए थे उसका भी पाउडर उसी तरीके से पल्स पे करना है हमें। सेम प्रोसीजर से हमने पीनट्स भी अच्छे से भून के पीस लिए हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद मैंने 200 से सवा दो सौ ग्राम गुड़ का लिया है, लगभग एक कटोरी। आप चाहे मीठा अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप यहाँ शुगर ऐड करना चाहते हैं तो आप वो भी 250 ग्राम तक इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे एक कटोरी गुड़ लगभग 220 ग्राम मैंने उसे कद्दूकस कर लिया है। सबसे थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है इसे गुड़ के साथ अच्छे से मिक्स करना। बहुत अच्छे से तिल और पीनट्स को हमें गुड़ के साथ मिक्स करना है, अच्छे से रब कर करके।
और जब आप गुड़ का इस्तेमाल कीजिए तो ध्यान रखिएगा कि गुड़ आप डार्क कलर का होता है, वही इस्तेमाल कीजिए। साथ ही जो छोटी छोटी भेलियों में आता है, वो इस्तेमाल कीजिए। वो गुड़ अच्छा भी होता है और थोड़ा प्योर भी होता है तो उस गुड़ का ही इस्तेमाल आप कीजिए। साथ ही मैंने खुशबू के लिए छः से सात इलायची के दाने अच्छे से कूट लिए हैं। आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं, पर इससे खुशबू अच्छी आती है। आपको फिर से एक बार रेशो बता देती हूँ। आधा किलो तिल के साथ मैंने 250 ग्राम पीनट्स लिए हैं और लगभग 200 ग्राम गुड़ का इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पे मैंने तीन से चार टेबलस्पून का दूध का इस्तेमाल किया, जो गुनगुना दूध इस्तेमाल किया है, ताकि हमें बाइंडिंग के लिए हेल्प करेगा। आप चाहे तो पानी का इस्तेमाल भी यहाँ पे कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, टेस्ट बहुत अच्छा आने वाला है, पर दूध से जो है और भी अच्छा टेक्सचर और टेस्ट आ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अच्छा खासा समय मैंने गुड़ के साथ तिल को मिक्स करने में लिया है, अच्छे से मिक्स करना है। और यहाँ पे दूध डालने की वजह से बाइंडिंग कंसिस्टेंसी आ गई है तो अब हम लड्डू बनाना शुरू करेंगे। बहुत ही आसानी से लड्डू बन जाते हैं, बच्चा भी इसे बना लेगा, इतने आसान होते हैं। बस ध्यान आपको ये रखना है कि दूध के छींटे डालने हैं या तीन से चार टेबलस्पून डालना है, उससे ज़्यादा दूध ना डालें। अगर थोड़ा बहुत ज़्यादा हो भी जाए तो इसको अच्छे से पंखे के नीचे आप सुखा लीजिए। और ये हमारे लड्डू बनके बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। यहाँ देखिए इतने बढ़िया लड्डू, कितना अच्छा टेक्सचर, कितना अच्छा कलर आया है इस लड्डू का और बहुत स्वाद बनते हैं लड्डू। आप ज़रूर इस लड्डू को एक बार बना के देखिए, बहुत आसान है, बहुत जल्दी बन जाते हैं। और यहाँ मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए बिल्कुल कड़क नहीं होंगे, ना चीनी का पाक का इस्तेमाल हमने किया है, ना कोई मेहनत लगी है बहुत ज़्यादा। चाशनी के पाक के टेंशन के बिना झट से रेडी हो जाते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। धन्यवाद।